Hello friends, welcome back to my YouTube channel PD TechMath. Abstract algebra lecture number 30। आज के इस लेक्चर में हम properties of isomorphism acting on groups करने वाले हैं। इससे पिछली हमने जो दो वीडियोस डाली हैं वहाँ पे हमने आइसोमॉर्फिज्म की प्रॉपर्टीज़ तो की थी, बट वहाँ पे हमने एलिमेंट्स की बात की थी। ठीक है, जो एलिमेंट्स पे वर्क कर रही है वहाँ पे 7 प्रॉपर्टीज़ थी, 7 की 7 वहाँ पे एलिमेंट पे बेस्ड थी। बट यहाँ पे जो आपके पास प्रॉपर्टीज़ होगी वो ग्रुप पे बेस होगी, है ना, ग्रुप पे वर्क करेगी। तो यहाँ पे आपके पास 6 प्रॉपर्टी होने वाली है टोटल। तो हम कंप्लीट कर लेते हैं आज के ही लेक्चर में। अगर आपने पिछली वीडियोस देखी है तो आज का ये लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि हम जो पिछली प्रॉपर्टीज़ हैं उनका डायरेक्ट यहाँ पे यूज करने वाले हैं। बट याद रखिएगा वो आपकी एक्टिंग ऑन एलिमेंट्स थी, यहाँ पे आज की प्रॉपर्टी आपकी होने वाली है एक्टिंग ऑन ग्रुप्स। ओके, तो हम यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ को समझेंगे एंड उसका प्रूफ भी यहाँ पे करने वाले हैं, क्योंकि जब आपका ऑब्जेक्टिव पेपर होता है then आपको डायरेक्ट प्रॉपर्टी यूज़ करनी होती है। बट जैसे ही आपका सब्जेक्टिव पेपर होगा, अगर कोई एमएससी में है, बीएससी में है या फिर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जहाँ पे आपका सब्जेक्टिव पेपर होने वाला है, तो वहाँ पे आपको लिखना होता है, कंप्लीट प्रूफ आपको देना होता है। तो ओनली स्टेटमेंट समझने से कुछ नहीं होगा, फिर आपको प्रूफ भी आना चाहिए, है ना। तो हम यहाँ पे प्रूफ भी करने वाले हैं। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए है, जो भी आपके लेक्चर्स होते हैं, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर मेरा एक ऐप भी है PD TechMath के नाम से, उसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं। वहाँ पे आपको कंप्लीट पीडीएफ भी मिल जाएगी एंड एक ही सीरीज़ में आपको सारी वीडियोज़ भी मिल जाएंगी, है ना। तो देखिए ये है मेरा जो ऐप है PD TechMath के नाम से आपको मिल जाएगा। प्ले स्टोर पे जाइए, वहाँ से आप इंस्टॉल कर लीजिए। Then आप जैसे ही फ्री मटेरियल में जाओगे आपको डॉक्यूमेंट्स में पीडीएफ मिल जाएगी एंड उसके बाद अगर आप वीडियोज़ में जाते हैं then आपको कंप्लीट वीडियोज़ मिल जाएगी। ठीक है, फोल्डर बना रखे हैं मैंने अलग अलग से, अभी 2 टेस्ट भी वहाँ पे डाल रखे हैं, आप ट्राई कर सकते हैं। एकदम फ्री मटेरियल है, कोई पैसा वहाँ पे नहीं लगने वाला है। सिर्फ आपका बेनिफिट इतना होने वाला है कि आपको वहाँ पे इकट्ठा मटेरियल मिल जाएगा एंड पीडीएफ आपको मिल जाएगी, है ना। और अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं then आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा। हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप भी है, अगर आप उसमें भी ऐड होना चाहते हैं then आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, चलिए अब हम चलते हैं अपनी फर्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ। तो देखिए फर्स्ट प्रॉपर्टी आपकी क्या है, अच्छे से समझिएगा। Suppose that phi is an isomorphism. याद रखिएगा फाई यहाँ पे आपके पास क्या है, आइसोमॉर्फिज्म है, और कहाँ से कहाँ तक है, from G to G bar. अब अगर ये आइसोमॉर्फिज्म है then first आपके पास क्या होगी, होमोमॉर्फिज्म की कंडीशन सेटिस्फाई करेगा। ओके, सेकंड आपके पास क्या होगी, फाई आपके पास 1 1 होगा। एंड थर्ड आपके पास प्रॉपर्टी क्या होगी, ऑन टू। ठीक है, याद रखिएगा ये तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होने चाहिए अगर फाई आपके पास क्या है, आइसोमॉर्फिज्म है from G to G bar. ठीक है, फर्स्ट प्रॉपर्टी है phi inverse is an isomorphism from G bar onto G. अब हमें पता है कि फाई तो आइसोमॉर्फिज्म है, हमें यहाँ पे क्या प्रूफ करना है, to prove phi inverse from G bar to G is an isomorphism. ठीक है, इसका मतलब है यहाँ पे हमें फाई इनवर्स होमोमॉर्फिज्म प्रूफ करना है, 1 1 प्रूफ करना है एंड ऑन टू प्रूफ करना है। ठीक है, तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे 1 1 की बात करूँ, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे 1 1 की बात करूँ तो क्या होगा, 1 1 का अगर हम यहाँ पे जिक्र करें तो यहाँ पे क्या होने वाला है, बोलिए जल्दी से। जी बार से हम कोई भी दो एलिमेंट लेंगे, let phi of x1 and phi of x2 in G bar. ठीक है, अब हमें क्या दिया हुआ है, since phi is an isomorphism, अब जो फाई आपके पास है वो क्या है, आइसोमॉर्फिज्म है, कहाँ से कहाँ तक, from G to G bar. Okay, तो इसका मतलब है कि जो आपके पास ये फाई ऑफ x1 है, है ना, अब ये फाई ऑफ x1 जो है, अब ये आइसोमॉर्फिज्म है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये ऑन टू भी होगा। अगर ये ऑन टू हुआ इसका मतलब क्या है, अगर मैं जी बार से कोई भी एक एलिमेंट लूँ, ठीक है, अगर मैं जी बार से कोई भी एक एलिमेंट लूँ, this implies for all y1 and y2 in G bar there exist x1 and x2 in G such that phi of x1 is equal to y1 होगा and phi of x2 is equal to y2 होगा। क्योंकि अगर ये ऑन टू हुआ इसका मतलब है कि कोडोमेन के हर एक एलिमेंट की कोरस्पॉन्डिंग हमें उसकी प्री इमेज मिलेगी। ठीक है, यहाँ तक ओके है, है ना। अब यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है, 1 1 प्रूफ करना है फाई इनवर्स को। तो हम यहाँ पे मान के चल लेते हैं कि जो इमेज है वो दोनों की इक्वल है, तो हम एलिमेंट्स को इक्वल प्रूफ कर देंगे, यही करने वाले हैं हम, है ना।
ठीक है, कैसे करोगे? अब यहाँ से क्या आ जाएगा आपके पास, अगर हम यहाँ से देखें तो ये आपके पास हो जाएगा phi inverse y1 is equal to x1, and यहाँ से आपके पास क्या होगा, phi inverse y2 is equal to x2, है ना। यहाँ तक ओके है। अब जो ये y1 और y2 है ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, जी बार से, ठीक है। तो हमने यहाँ पे मान लिया कि जो इन दोनों की जो इमेज है वो इक्वल है, ठीक है। Suppose phi inverse y1 is equal to phi inverse y2। अब फाई इनवर्स y1 किसके इक्वल है, x1 is equal to x2। अगर मैं बोथ साइड फाई अप्लाई करूँ तो in phi of x1 is equal to phi of x2। अब फाई आपके पास क्या है, 1 1 है, since phi is onto, है ना, ठीक है। तो यहाँ पे जो फाई आपके पास है, फाई ऑफ x1 आपके पास क्या आया था, y1, y1 के कोरस्पॉन्डिंग ये इसकी प्री इमेज थी। तो यहाँ पे आपके पास क्या आ जाएगा, y1 is equal to y2। This implies phi inverse is 1 1 map, ठीक है। सेकंड हमें क्या प्रूफ करना है, ऑन टू। अब ऑन टू के लिए क्या करोगे, आपके पास जो फाई इनवर्स है, देखिए फाई इनवर्स आपके पास क्या है, from G bar to G। तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जी से कोई भी एक एलिमेंट ले लीजिए, let G be any arbitrary element from G, be any arbitrary element of G, okay. तो हमें क्या करना है, जी के कोरस्पॉन्डिंग इसकी एक प्री इमेज फाइंड आउट करनी है, है ना। अब कैसे करोगे, जी के कोरस्पॉन्डिंग इसकी प्री इमेज फाइंड आउट करनी है और कहाँ पे, जी बार में हमें ये फाइंड आउट करनी है। बोलिए जल्दी से कैसे करोगे, कैसे करोगे इसको। देखिए अगर जी आपका जी में है तो हमें यहाँ पे जी बार में हमेशा इसके कोरस्पॉन्डिंग एक फाई जी मिलेगा, और वो क्यों मिलेगा, क्योंकि फाई आपके पास क्या है, आइसोमॉर्फिज्म है। फाई आपके पास क्या है, आइसोमॉर्फिज्म है, तो वो 1 1 और ऑन टू की कंडीशन भी सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। 1 1 और ऑन टू की कंडीशन भी सेटिस्फाई करेगा, ओके। तो यहाँ पे अब आप एक चीज़ देखिए, अगर जी हमने कोई भी एक आर्बिट्रेरी एलिमेंट लिया डोमेन से, then We have phi G from G bar so that phi inverse phi G अगर आप करोगे तो ये क्या आएगा, phi inverse phi identity हो जाएगा, तो ये क्या होगा G, ठीक है। This implies phi inverse is onto map. अब उसके बाद लास्ट आपका क्या बचता है, होमोमॉर्फिज्म। अब होमोमॉर्फिज्म को कैसे करोगे, देखिए हमने कोई भी टू आर्बिट्रेरी एलिमेंट्स ले लिए, कहाँ से, जी बार से, ठीक है। तो हमें क्या प्रूफ करना है, phi inverse x y is equal to phi inverse x phi inverse y। अब ये if and only if में चलेगा। अगर मैं यहाँ पे फाई अप्लाई करूँ both side, then phi phi inverse x y is equal to phi phi inverse x phi inverse y, और ये आपका क्या हो जाएगा, if and only if x y is equal to phi phi inverse x phi phi inverse y, okay. और ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से अगर हम देखें तो ये आपका आइडेंटिटी, ये आपका आइडेंटिटी और ये आपका आ जाएगा एक्स वाई, है ना। तो यहाँ से आपके पास क्या आ गया, hence prove that phi inverse is also an isomorphism from G bar to G, okay, hence prove that, ठीक है। जो भी चीज़ें हमें गिवन होती हैं हम उन्हीं का यूज़ करके प्रूफ करते हैं, ठीक है। अब एक भी प्रॉपर्टी आपको ऐसी नहीं लगेगी कि जहाँ पे हमने यूज़ ना किया हो, है ना, ठीक है। या फिर है कोई ऐसी प्रॉपर्टी, बताइए मेरे को। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं क्या है। सेकंड प्रॉपर्टी है आपके पास G is abelian if and only if G bar is abelian. तो यहाँ पे हम पार्टीशन कर लेते हैं बोर्ड का, है ना। अब देखो G is abelian if and only if G bar is abelian. तो एक तो आप माइंड में रखना कि फाई आपके पास आइसोमॉर्फिज्म है from G to G bar, वो हमने हर क्वेश्चन के ऊपर नहीं लिखा, फर्स्ट में ही हमने ऊपर मेंशन कर दिया था कि जो फाई है आपके पास वो आइसोमॉर्फिज्म है, ठीक है। यहाँ पे देखिए फाई आपके पास जो जी टू जी बार है आइसोमॉर्फिज्म है, is an isomorphism.
Okay, and now suppose G is abelian, suppose that G is abelian, this implies xy is equal to yx for all xy belongs to G। ठीक है, यानी कि हर एक एलिमेंट कम्यूट करेंगे जो आपके G से होंगे। अब हमें प्रूफ क्या करना है, to prove G bar is abelian. ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, G बार से कोई भी टू एलिमेंट्स ले लेते हैं। अब G बार में किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे, अब फाई आपके पास 1 1 ऑन 2 है, then G बार में आपके पास जो एलिमेंट्स होंगे images of elements of G, images of elements of G, है ना। तो यहाँ पे अगर हम एलिमेंट्स लें, अगर हम एलिमेंट्स कंसिडर करें तो यहाँ पे आएंगे फाई एक्स और फाई वाई, हमने टू एलिमेंट्स लिए कहाँ से, जी बार से। ठीक है, तो यहाँ पे फाई एक्स फाई वाई और ये क्या हो जाएगा phi x y, because phi is homomorphism. And यहाँ से आपके पास क्या आएगा, अब यहाँ पे रीजन दे लीजिएगा साथ में, ये इसलिए लिखा है मैंने because phi is homomorphism. Okay, अब यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, can be written as phi of y x because G is abelian. Okay, अब यहाँ पे आपके पास क्या आ गया, दोबारा से फिर हम होमोमॉर्फिज्म की प्रॉपर्टी यूज करेंगे, फाई वाई फाई एक्स। तो यहाँ से आपके पास क्या आ गया, this implies G bar is abelian. ठीक है, अब कन्वर्स प्रूफ करते हैं। कन्वर्स क्या होगा यहाँ पे, let G bar is abelian. Okay, अगर जी बार अबेलियन है, this implies phi x phi y is equal to phi y phi x. Okay, for all phi x and phi y belongs to G bar. Okay, G bar के जो जितने भी एलिमेंट्स होंगे हर एक एलिमेंट कम्यूट करेगा। अब हमें प्रूफ क्या करना है यहाँ पे, to prove G is abelian.
G is abelian. अब यहाँ पे आप एक काम कीजिए, आपके पास जो ये है इक्वेशन से स्टार, ठीक है, इक्वेशन स्टार को आप मल्टीप्लाई कीजिए फाई इनवर्स से, तो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, phi inverse phi x phi y is equal to phi inverse phi y phi x, okay, and this can be written as phi inverse phi x phi inverse phi y is equal to phi inverse phi y phi inverse phi x, and this is identity. Then xy is equal to yx for all xy belongs to G. This implies G is abelian. Okay, G is abelian, hence proved. तो यहाँ से अपना ये भी कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। यानी कि अगर G abelian होगा तो G बार भी अबेलियन होगा, और अगर G बार अबेलियन होगा then G भी अबेलियन होगा, if and only if की ये कंडीशन है। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है प्लीज़ आप लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। ओके, अगर आपको PDF चाहिए है then आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं। ओके, चलिए अब आपके पास है थर्ड प्रॉपर्टी। थर्ड क्या है, G is cyclic if and only if G bar is cyclic. चलिए अब हम ये करते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है, पीछे वाली भी अच्छी थी, अब की बार भी अच्छी है। अगर आप स्टार्टिंग से वीडियोस देखोगे ना तो आपका इंटरेस्ट बनने लगेगा, ऐसी कोई बात नहीं है। जो group Theory है बहुत ही अच्छी है, अगर आप इंटरेस्ट लेके आप इसको पढ़ते हैं एकदम शांत माइंड से, सब कुछ अच्छे से समझ के, ठीक है। चलिए suppose G is cyclic, okay, अगर G cyclic हुआ, अगर से G cyclic हुआ, इसका मतलब है इसका कोई जनरेटर मिलेगा। This implies G is generated by A, where A is the generator of G, generator of G. अब आप ये बताइए जो ये आपके पास सेट है इसमें किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे, for all a raise to the power k such that k belongs to set of integer, है ना। हमें प्रूव क्या करना है यहाँ पे, to prove G bar is cyclic. Okay, G bar is cyclic, that is G bar के लिए हमें यहाँ पे इसका एक जनरेटर फाइंड आउट करना पड़ेगा, कुछ इस टाइप का, है ना। अब आप मेरे को एक चीज़ बताइए, जो यहाँ पे ये सेट है, इस सेट में किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे? For all phi a raise to the power k such that k belongs to set of integer. अब हमें यहाँ पे एक चीज़ पता है, since G bar is group, अब जी बार एक ग्रुप है, then by closure हम यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि जो सेट है आपका ये जी बार में कंटेन करेगा, क्योंकि यहाँ से कोई भी एलिमेंट आप ले लीजिए, बाय क्लोजर यहाँ पे वो एलिमेंट जी बार में चला जाएगा, ठीक है। By closure, then by closure this set is contained in G bar. Okay, now अब हमें सिर्फ एक साइड का प्रूफ करना है। Now to prove G bar is contained in this set, say this equation star. Okay, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, कोई भी एक एलिमेंट ले लीजिए जी बार से, let B be any arbitrary element from G bar. अगर हमने बी जी बार से लिया है, ठीक है, अगर हमने यहाँ पे बी जी बार से लिया है और हमें पता है कि जो फाई है आपके पास वो ऑन टू है, तो बी के कोरस्पॉन्डिंग हमें एक प्री इमेज मिलेगी। Since phi is onto map, okay, this implies there exists an element A in G such that phi of A raised to the power k is equal to, अब यहाँ पे जो एलिमेंट्स होंगे G में, G cyclic है तो इस टाइप के एलिमेंट्स होंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, phi of A raised to the power k is equal to B। अब हमने एक प्रॉपर्टी की थी, अगर आपने मेरी एलिमेंट पे बेस्ड प्रॉपर्टी की है तो वहाँ पे हमने एक फर्स्ट नंबर पे ही एक प्रॉपर्टी की थी। प्रॉपर्टी आपके पास क्या थी, phi of A raise to the power k is equal to phi of A whole power k, and k आपका कहाँ से बिलोंग करता है, इंटीजर से, ठीक है। तो इसी का अगर मैं यहाँ पे यूज करूँ तो ये आपके पास क्या होगा, phi of A whole power k is equal to B. This implies B belongs to this set. ये हम लिख सकते हैं, बी आर्बिट्रेरी एलिमेंट था जी बार का, this implies ji बार किस में कंटेन कर जाएगा, इस सेट में, ओके। और ये अपनी हो गई double star. Then by star and double star, यहाँ से आपके पास क्या आ गया, G bar is equal to this set.
तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, this implies G bar is cyclic. और जनरेटर यहाँ पे क्या है, फाई ऑफ ए है, ठीक है। अब कन्वर्स प्रूफ करते हैं हम। कन्वर्स देखिए, कन्वर्स क्या होगा, सपोज अब की बार हमने मान लिया कि जो जी बार है वो साइक्लिक है, G bar is cyclic, this implies, तो हमें इसके लिए एक इसका जनरेटर मिलेगा से फाई ऑफ ए, है ना, ठीक है। अब हमें प्रूफ क्या करना है, to prove G is cyclic, that is G के कोरस्पॉन्डिंग हमें यहाँ पे इसका एक जनरेटर फाइंड आउट करना है। तो अब यहाँ पे जो ये आपके पास सेट है ये ट्रिवियली कंटेंड हो जाएगा जी में, है ना, यहाँ पे कोई इशू नहीं होने वाला है। I know this set is contained in G, okay. अब हमें क्या प्रूफ करना है, now to prove, इसको आप स्टार दे दीजिए नाम, now to prove G is contained in this set, okay. अब यहाँ पे आप क्या करो, जी से कोई भी एक आर्बिट्रेरी एलिमेंट ले लीजिए, let B be any arbitrary element in G, ठीक है। हमने जी से कोई भी एक आर्बिट्रेरी एलिमेंट लिया, हमें कहाँ पे भेजना है वो, इस सेट में। अब देखिए जी से अगर हमने कोई भी एक आर्बिट्रेरी एलिमेंट लिया है, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे इसके कोरस्पॉन्डिंग फाई ऑफ बी, इसकी इमेज अगर मैं फाइंड आउट करूँ तो क्या आएगी। अब फाई आपके पास क्या है, फाई आपके पास क्या है, आइसोमॉर्फिज्म है। Since phi is an isomorphism, देखिए अगर मैं अब यहाँ पे phi of B find out करूँ तो वो कहाँ पे बिलोंग करेगा, जी बार में, है ना। अब जी बार आपके पास क्या है, साइक्लिक है, तो यहाँ से जो फाई ऑफ बी एलिमेंट होगा वो कुछ इस टाइप से होगा, phi of A raise to the power k, है ना। अब आपके पास यहाँ पे देखिए ये क्या हो जाएगा, फाई ऑफ, एक मिनट सॉरी, यहाँ पे ये इस टाइप से आएगा, phi of A raise to the power k, तो ये यहाँ पे होगा phi of B is equal to phi of A raise to the power k, and now phi is 1 1 map, since Phi is 1 1 map, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये इमेज इक्वल है then ये एलिमेंट्स भी यहाँ पे इक्वल होंगे। B is equal to a raise to the power k, this implies b belongs to this set and this implies b आपका आर्बिट्रेरी एलिमेंट था जी का, G is contained in this set and this say equation double star. Now by equation star and double star we get, आपको यहाँ से क्या मिल जाएगा, G is equal to this set. Okay, this implies G is cyclic. Okay, and now hence prove that. तो यहाँ से आपका ये भी प्रूफ हो जाता है। एकदम अच्छी प्रॉपर्टी थी, इंटरेस्टिंग थी, है ना। एक एक चीज़ को अच्छे से सोच समझ के लिखना है आपको, ठीक है। पहले स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़िए, वहाँ पे क्या गिवन है, क्या हम यूज़ कर सकते हैं, डेफिनेशन क्या है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, उसका यूज़ हम कैसे करें, वो सब आपको देखना है। Then automatic आपका प्रूफ होता चला जाएगा, है ना। चलिए अब नेक्स्ट आपके पास है फोर्थ प्रॉपर्टी। फोर्थ में क्या है, if K is a sub group of G. यहाँ पे क्या कहा कि K जो है वो सब ग्रुप है G का। सबसे पहले तो आप यही लिख लीजिए, ठीक है। गिवन क्या है आपको, given that K is a subgroup of G, K is a subgroup of G। अगर K आपका सब ग्रुप है G का, then by one step subgroup test क्या बोलता है, then by one step subgroup test, ये सब मैंने करवा रखे हैं जो सब ग्रुप टेस्ट आप देख लीजिएगा पिछली videos. Then by one step subgroup test क्या बोलता है, one step subgroup test, A B inverse जो होगा वो आपका कहाँ पे बिलोंग करेगा, के में। फॉर ऑल ए और बी जो आपका है वो कहाँ का एलिमेंट है, के का। तो ये आपका है वन स्टेप सब ग्रुप टेस्ट, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्या प्रूफ करना है, टू प्रूव, हमें क्या प्रूफ करना है यहाँ पे, to prove phi of K is equal to for all phi K such that K belongs to K is a subgroup of G bar। ये हमें यहाँ पे प्रूफ करना है, ठीक है। तो देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, वही one step subgroup test ही अप्लाई करेंगे। Now apply one step subgroup test, one step सब ग्रुप टेस्ट, ठीक है। कोई भी टू आर्बिट्रेरी एलिमेंट ले लीजिए आप फाई के से, okay. Let phi of k1 and phi of k2 be two arbitrary element in phi of k, ठीक है। हमें क्या फाइंड आउट करना है, phi of k1 phi of k2 inverse जो होगा ये आपका फाई ऑफ के में बिलोंग करना चाहिए, है ना। तो अगर मैं यहाँ पे एल प्रॉपर्टी यूज करूँ तो देखिए क्या होगा, phi of k1 and phi of k2 inverse, and phi आपके पास होमोमॉर्फिज्म है तो ये हो जाएगा phi of k1 k2 inverse, ठीक है। और ये आपका कहाँ पे चला जाएगा, फाई ऑफ के में, क्योंकि यहाँ पे देखिए because K is a sub group of G, K is a sub group of G। अब ये सब ग्रुप है जी का तो ग्रुप की सारी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेगा, सब ग्रुप ऑफ जी, है ना, क्या है, सब ग्रुप ऑफ जी। तो अगर के सब ग्रुप है जी का तो यहाँ से देखिए जो K1 और K2 जो एलिमेंट थे वो हमने लिए थे के से, ठीक है। अब के आपका क्या है, K is sub group of G, this implies जो इनवर्स होगा K2 का वो भी तो आपका कहाँ पे जाएगा, के में। And by closure property जो K1 और K2 inverse होगा वो भी आपका कहाँ पे चला जाएगा, के में। This implies phi of K1 K2 inverse जो होगा वो आपका कहाँ पे जाएगा, फाई ऑफ के में। एंड वे है K1 K2 inverse जो है आपका वो कहाँ पे है, के में, ठीक है। This implies phi K is a sub group of G bar, okay, by one step sub group test, by one step sub group test, ठीक हो जाएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट पे चलते हैं, प्रॉपर्टी नंबर फिफ्थ। ये भी कुछ ऐसी सी ही है प्रॉपर्टी नंबर फोर्थ की तरह। देखिए क्या है, if K bar is a sub group of G bar. यहाँ पे इसने क्या कहा है कि जो के बार है वो सब ग्रुप है किसका, जी बार का। यहाँ पे थोड़ा अपोजिट कर दिया है ना, जो के बार है वो किसका सब ग्रुप है, जी बार का। चलिए यहाँ पे क्या गिवन है हमें, given that K bar is a subgroup of G bar. ठीक है, हमें क्या प्रूफ करना है, to prove phi inverse K bar. अब अच्छे से देख लीजिए सेट किस टाइप से डिफाइन किया है। फाई इनवर्स के बार किस टाइप से डिफाइन किया है, for all G in G such that image of G in K bar, और के बार आपके पास क्या है, सब ग्रुप है जी बार का। ठीक है, is a subgroup of G। हमें ये फाइंड आउट करना है, है ना। तो उसके लिए क्या करोगे, कोई भी टू आर्बिट्रेरी एलिमेंट आप ले लीजिए फाई इनवर्स के बार से, इसको भी हम by one step subgroup test से ही प्रूफ करेंगे। ठीक है, let K1 and K2 in phi inverse K bar. अगर K1 और K2 phi inverse K bar से है, this implies, इसका क्या मतलब है कि जो K1 और K2 है वो कहाँ पे बिलोंग करेंगे, G के एलिमेंट होंगे, and phi of K1 and phi of K2 जो <coughs> सॉरी एक मिनट रुक जाइए बस। ओके, अब देखिए जिस टाइप से सेट डिफाइन किया ना हम उसी के अकॉर्डिंग चले हैं। तो phi of K1 and phi of K2 आपका कहाँ पे बिलोंग करेगा, के बार में। और के बार आपके पास क्या है, सब ग्रुप है, है ना। के बार आपके पास क्या है, सब ग्रुप है। Since K bar is subgroup of G bar, this implies by one step subgroup test phi of K1 phi of K2 inverse कहाँ पे बिलोंग करेगा, के बार में, है ना। कहाँ पे बिलोंग करेगा, के बार में। ठीक है, अब यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, phi of K1 phi of K2 inverse and by homomorphism phi of K1 K2 inverse जो है वो आपका कहाँ पे बिलोंग कर गया, के बार में। और यहाँ पे जो K1 और K2 बार है आपके पास, अब देखिए जो G है क्या है, ग्रुप है। अब देखिए यहाँ पे since G is, since G is a group, okay, and K1 और K2 आपका कहाँ से बिलोंग करता है, G से। This implies जो K2 का इनवर्स होगा वो भी आपका कहाँ पे बिलोंग करेगा, G में। And by closure property K1 and K2 inverse आपका जो होगा मल्टीप्लाई वो भी कहाँ पे बिलोंग करेगा, G में। और ये चीज़ हमने प्रूफ कर दी कि phi of K1 and K2 inverse जो है वो कहाँ पे बिलोंग करता है, G बार में, है ना। तो यहाँ से आपके पास क्या आ गया, अब हमने सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ तो यहाँ पे कर दी सेटिस्फाई, है ना, क्योंकि यहाँ पे देखिए क्या होना चाहिए था कि K1 और K2 का जो इनवर्स है वो आपका जी में होना चाहिए था, एंड फाई ऑफ K1 और K2 inverse जो है ये आपका K बार में होना चाहिए था, ये यहाँ पे प्रूफ हो गया, ठीक है, और ये यहाँ पे प्रूफ हो चुका है। तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, this implies phi inverse K bar is a subgroup of G, है ना, is a subgroup of G, ठीक है, हैंस प्रूव्ड। चलिए अब लास्ट प्रॉपर्टी बचती है, property sixth, phi of Z G is equal to Z of G bar. अब ये जेड जी आपके पास क्या है, सेंटर ऑफ जी, ठीक है। सबसे पहले तो आप इसी को समझिए कि जो ये आपके पास जेड जी है क्या है, सेंटर ऑफ जी। अगर हम इसको डिफाइन करने की बात करें तो इसके अंदर वो सारे एलिमेंट्स आएंगे जी के जो कि जी के हर एक एलिमेंट के साथ कम्यूट करें, for all elements of G, ठीक है। सेंटर ऑफ जी में वो सारे एलिमेंट्स आते हैं जो कि जी के हर एक एलिमेंट के साथ कम्यूट करते हों, ठीक है। तो ये आपका होता है सेंटर ऑफ जी। तो इसने क्या कहा है कि अगर मैं इमेज सेट का सेंटर जी फाइंड आउट करूं या फिर सेंटर ऑफ जी बार में अगर फाइंड आउट करूं तो वो दोनों इक्वल होंगे, ठीक है। अब ये कैसे होगा, अब ये कैसे होगा, अगर मैं यहाँ पे इन दोनों को डिफाइन करके देखूं तो आप एक चीज़ देखिए, अगर मैं यहाँ पे इसको डिफाइन करूं तो क्या है ये, फाई ऑफ जेड जी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा आपके पास, phi of Z G. Phi of Z G का क्या मतलब है यहाँ पे, for all elements यहाँ पे देखिए फाई ऑफ जेड जी का क्या मतलब है, for all elements phi of Z G है तो इसका मतलब इमेजेस आएगी, है ना। तो यहाँ पे देखिए फॉर ऑल एलिमेंट्स से phi G from G bar, ठीक है, such that phi G phi x is equal to phi x phi g for all phi x belongs to G bar, ठीक है। यहाँ पे इसका क्या मतलब है कि वो सारे एलिमेंट्स आएंगे यहाँ पे जी बार के, जो कि जी बार के हर एक एलिमेंट के साथ क्या करे, कॉम्यूट करे, ठीक है। यही मतलब हुआ इसका, है ना, यही तो हुआ, ठीक है। चलिए अब अगर मैं जेड जी बार की बात करूं तो इसका क्या मतलब है, यहाँ पे जी बार के वो सारे elements, for all elements से G1 of G bar such that G1 x is equal to x G1 से x1 for all x1 in G bar, ठीक है। अब ये दोनों इक्वल कैसे होंगे वो मैं आपको बताती हूँ। अब एक बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है यहाँ पे। अब आप एक चीज़ देखिए कि जो आपके पास यहाँ पे phi from G to G bar है, ये आपके पास क्या है, आइसोमॉर्फिज्म है ना। अब अगर ये आइसोमॉर्फिज्म है तो इसका मतलब है ये 1 1 भी है एंड ऑन टू भी है, ठीक है। अगर ये आपका ऑन टू है तो इसका मतलब जो आपके पास ये रेंज सेट होगा वो क्या हो जाएगा, कंप्लीट जी बार होगा, है ना। जो रेंज सेट होगा वो आपका क्या होगा, कंप्लीट जी बार होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जी बार के अंदर जितने भी एलिमेंट्स होंगे वो जी के किसी न किसी एलिमेंट की इमेज होंगे, है ना। वो जी के किसी न किसी एलिमेंट की इमेज होंगे, यानी कि अगर मैं यहाँ पे जी लूँ और ये आपका क्या है, जी बार है, ठीक है, से a1 a2 up to an, और यहाँ पे आपके पास है phi of a1 phi of a2 up to phi of an, ठीक है। क्योंकि आपके पास जो फाई है वो ऑन टू है, यानी कि जो जी बार के अंदर जो एलिमेंट्स है वो किसी ने वो क्या होंगे, इमेज होंगे जी के किसी न किसी एलिमेंट की। यानी कि जी बार से अगर कोई एलिमेंट आया है यहाँ पे देखिए अब G1 जो है वो जी बार से एलिमेंट आया है, ठीक है। इसका मतलब है कि ये जो जी बार है ना, ये जो जी बार है, G1 जो है, ये जी के किसी न किसी एलिमेंट की इमेज मिलेगा, ठीक है, जी के किसी न किसी एलिमेंट की इमेज मिलेगा ये, है ना। तो यहाँ से हम ये बोल सकते हैं कि इस सेट को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, for all phi G in G bar such that phi of G phi of x is equal to phi of x phi of G for all phi x in G bar. Okay, ये हमने क्यों लिखा है, क्योंकि जो आपके पास फाई है ना वो 1 1 और ऑन टू है। मान लीजिए अगर ये 1 1 ऑन टू नहीं होता ना, ये ऑन टू नहीं होता, तो इसका मतलब जी बार में कुछ ना कुछ ऐसे एलिमेंट भी बच जाते, ठीक है, जो कि किसी की भी इमेज ना बनते हो, है ना, जो कि किसी की भी इमेज ना बनते हो। तो यहाँ पे हम B1 को हम फाई ऑफ B1 यहाँ पे नहीं लिख सकते, अगर ये इमेज ही नहीं बनेगा किसी की तो हम इस टाइप से नहीं लिख पाते, है ना। तो देखिए अगर आपके पास ये 1 1 ऑन टू है तो हम इस टाइप से डिफाइन कर सकते हैं इसको, है ना। बस एक बार समझ लीजिए इसको अच्छे से, बिल्कुल शांति से। तो ऐसे ही आपका जो ये होगा ना सिक्स्थ, ये दोनों इक्वल ही होते हैं, यहाँ पे कुछ डिफरेंट नहीं होता, क्योंकि क्या यूज हुआ है, ये 1 1 और ऑन टू है, इसलिए हम इसको ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है, कर सकते हो ना। ओके, तो यहाँ पे आपका कंप्लीट हो जाता है जो आइसोमॉर्फिज्म की जो प्रॉपर्टीज़ थी, ठीक है। हमने एलिमेंट पे बेस्ड भी कर ली, ग्रुप पे बेस्ड भी हमने कर ली है। अगर आपको पसंद आया हो लेक्चर तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you so much.